Welcome friends, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel study with smartness में। आज हम जिस टॉपिक के बारे में बात करने जा रहे हैं, कार्य शक्ति एवं ऊर्जा से संबंधित सभी प्रश्नों को हमने इस वीडियो में कवर करने की कोशिश की है। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू जितने भी IMPORTANT QUESTIONS हैं, हमारे जो पिछले वीडियोज़ हैं कार्य शक्ति एवं ऊर्जा, उनसे संबंधित सभी प्रश्न जितने भी बन सकते हैं वो सारे क्वेश्चंस को हम इस, इस वीडियो में आपके लिए लेकर आए हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। चलिए थोड़ा सा यहाँ पर शक्ति के बारे में कुछ चीज़ें जान लेते हैं। कार्य करने की दर को हम शक्ति कहते हैं। कार्य करने की दर को हम शक्ति कहते हैं या Power कहते हैं। कोई व्यक्ति यदि टी समय में डब्ल्यू कार्य करता है तो उस व्यक्ति की शक्ति का मान निम्नलिखित होगा। शक्ति बराबर डब्ल्यू अपॉन टी या फिर कार्य बटे में समय। अतः कार्य व समय के अनुपात को हम शक्ति कहते हैं। कार्य एवं समय के अनुपात को हम शक्ति कहते हैं। शक्ति का जो ऐसा ही मात्रक है वो वाट अथवा जूल प्रति सेकंड होता है। जूल प्रति सेकंड कैसे? क्योंकि जो शक्ति है वो समय और कार्य का अनुपात होता है, इसलिए कार्य के लिए जूल प्रति समय, यही इसका मात्रक है। आगे देखते हैं, किसी मशीन द्वारा स्थानांतरित की गई शक्ति की गति शक्ति को हम हॉर्स Power अर्थात अश्वशक्ति के रूप में व्यक्त करते हैं। तो ये इंपॉर्टेंट है दोस्तों एग्जाम के लिए। एक अश्वशक्ति बराबर 746 वाट होता है। ये हर जगह कई जगह पूछा जाता है एग्जाम में, इसे अच्छे से नोट डाउन कर लीजिएगा। एक अश्वशक्ति बराबर 746 वाट होता है। पावर्स, इन तीनों टॉपिक से रिलेटेड हम आज कुछ एमसीक्यू सॉल्व करने जा रहे हैं। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, ऊर्जा की वाणिज्यिक इकाई क्या है? हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, ऊर्जा की वाणिज्यिक यानी कमर्शियल यूनिट क्या है? ऑप्शन ए है वाट, ऑप्शन बी है वाट आवर, ऑप्शन सी है किलो वाट आवर या फिर ऑप्शन डी है किलो वाट। जी हाँ दोस्तों, इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन सी किलो वाट आवर। ऊर्जा की वाणिज्यिक इकाई है किलो वाट आवर। चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। जब कोई वस्तु स्वतंत्र रूप से जमीन पर गिर रही होती है तो उसकी कुल ऊर्जा क्या होती है? ऑप्शन ए है बढ़ती है, ऑप्शन बी है घटती है, ऑप्शन सी स्थिर रहती है या फिर ऑप्शन डी पहले बढ़ती है और फिर घटती है। ध्यान से देखिएगा दोस्तों, जब कोई वस्तु स्वतंत्र रूप से नीचे ज़मीन पर गिर रही होती है उसकी कुल ऊर्जा की बात कर रही है, तो इसका करेक्ट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी स्थिर ऊर्जा, स्थिर रहती है। अर्थात जो कुल ऊर्जा होती है किसी भी वस्तु, वस्तु में, वो किसी भी पॉइंट पर, चाहे वो ऊपर हो नीचे हो, किसी भी स्तर पर हो, उसकी कुल ऊर्जा हमेशा स्थिर रहती है। उसकी कुल ऊर्जा में कभी बदलाव नहीं होता है। यही ऊर्जा संरक्षण का सिद्धांत कहलाता है। इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन सी। चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
यदि किसी वस्तु पर बहुत सारे बल लग रहे हों तथा यदि वस्तु स्थिर स्थिर अथवा स्थिर अवस्था में हो तो भी उन सब बलों द्वारा किए गए कार्य का मान क्या होगा। यदि किसी वस्तु पर बहुत सारे बल लग रहे हैं, सपोज इस वस्तु पर कई सारे बल लग रहे हैं चारों तरफ से, किंतु उसकी जो स्थिर अवस्था में रहती है वस्तु, तो उन सब बलों द्वारा किया गया कार्य क्या होगा वो पूछा जा रहा है। ऑप्शन ए है शून्य, ऑप्शन बी है धनात्मक, सी है बराबर, या फिर ऑप्शन डी है ऋणात्मक। तो इसका करेक्ट ऑप्शन होगा दोस्तों, करेक्ट ऑप्शन होगा शून्य। जी हाँ, शून्य हो इसका करेक्ट ऑप्शन होगा, क्योंकि चाहे जितने भी बल लग जाएं, यदि वस्तु में विस्थापन नहीं हो रहा है, उसकी स्थिति में परिवर्तन नहीं हो रहा है, तो वहाँ पर कार्य का मान हमेशा शून्य माना जाएगा। क्वेश्चन है, यांत्रिक ऊर्जा बराबर होती है। यांत्रिक ऊर्जा के बारे में पूछा जा रहा है कि किसके बराबर होती है। ऑप्शन ए गतिज प्लस स्थितिज ऊर्जा, ऑप्शन बी रासायनिक प्लस प्रकाश ऊर्जा, ऑप्शन सी गतिज प्लस प्रकाश ऊर्जा, या फिर ऑप्शन डी ध्वनि प्लस चुंबकीय ऊर्जा। तो करेक्ट ऑप्शन है यांत्रिक ऊर्जा जो होती है वो गतिज प्लस स्थितिज ऊर्जा के योग को हम यांत्रिक ऊर्जा कहते हैं। अच्छे से याद कर लीजिएगा दोस्तों, गतिज प्लस स्थितिज ऊर्जा के योग को हम यांत्रिक ऊर्जा कहते हैं। अब करेक्ट ऑप्शन होगा इसका ऑप्शन ए। निम्न में से परंपरागत ऊर्जा स्रोत क्या है? परंपरागत ऊर्जा स्रोत के बारे में पूछा जा रहा है। ऑप्शन ए है पवन ऊर्जा, ऑप्शन बी है सौर ऊर्जा, सी कोयला, डी बायोमास ऊर्जा। तो इसमें करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन सी कोयला। ऑप्शन सी जो कोयला है वो परंपरागत ऊर्जा के स्रोत में शामिल किया गया है। बाकी जो तीनों चीज़ें हैं, पवन ऊर्जा, सौर ऊर्जा और बायोमास ऊर्जा, ये गैर परंपरागत ऊर्जा के स्रोत माने जाते हैं। तो करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन सी कोयला। हमारा सिक्स क्वेश्चन है, निम्न में से समुद्री ऊर्जा क्या है? समुद्री ऊर्जा में है ऑप्शन ए समुद्री तापीय ऊर्जा, ऑप्शन बी तरंग ऊर्जा, ऑप्शन सी ज्वारीय ऊर्जा, या फिर डी उपरोक्त सभी। तो करेक्ट आंसर है दोस्तों ऑप्शन डी उपरोक्त सभी, अर्थात समुद्री ऊर्जा में समुद्र तापीय ऊर्जा भी होती है, तरंगीय ऊर्जा भी होती है और ज्वारीय ऊर्जा भी होती है। इसका करेक्ट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा सेवन क्वेश्चन दोस्तों ध्यान से देखिएगा, इस तरह के क्वेश्चन आपको एग्जाम में अक्सर देखने मिलते हैं, इन्हें सॉल्व करना बहुत ही आसान होता है। एक वस्तु का द्रव्यमान आधा तथा वेग दोगुना कर दिया जाए तो उसकी गतिज ऊर्जा का मान पहले की अपेक्षा क्या हो जाता है? ध्यान से देखिएगा दोस्तों, यहाँ पर गतिज ऊर्जा की जो बात की जा रही है और गतिज ऊर्जा काइनेटिक एनर्जी, जैसा कि हम जानते हैं ये होता है हाफ एम वी स्क्वायर. तो यहाँ पर यदि वस्तु का द्रव्यमान, वस्तु के द्रव्यमान को अगर हम आधा कर दें, एम बाई टू कर दें और वेग को दोगुना अर्थात टू वी का स्क्वायर कर दें, तो इसमें पूछा जा रहा है कि इसमें पहले की अपेक्षा ऊर्जा के मान में किस तरह परिवर्तन होगा। तो यहाँ पर देखिए one by two, one by two अर्थात one by four M into four V square. तो वी से वी कैंसिल हो जाएगा, अब हमारे पास बचेगा एम वी का स्क्वायर, एम वी का स्क्वायर अर्थात जो हमारे पास पहले थी हाफ एम वी स्क्वायर ऊर्जा, अब वो एम वी स्क्वायर बन जाती है। अर्थात इस पूरी प्रोसेस में गतिज ऊर्जा का जो मान है वो दोगुना हो जाता है। गतिज ऊर्जा का जो मान है इस तरह की प्रोसेस में हमारे जो गतिज ऊर्जा का मान है वो दोगुना हो जाता है। जी हाँ दोस्तों, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा एट्थ क्वेश्चन है, अणुओं की गतिज ऊर्जा क्या होती है? द्रव में ठोस की अपेक्षा कम होती है या फिर द्रव में गैस की अपेक्षा अधिक होती है? ऑप्शन सी है गैस में ठोस की अपेक्षा अधिक होती है, या फिर ऑप्शन डी है गैस में द्रव की अपेक्षा अधिक होती है। देखिए दोस्तों, अणुओं की बात की जा रही है तो अणुओं की जो गतिज ऊर्जा अर्थात अणु किस अवस्था में, ठोस द्रव गैस में से किस अवस्था में अधिक गतिशील होते हैं, अधिक गतिज गतिज ऊर्जा उनमें होती है। तो करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन सी, गैस में ठोस की अपेक्षा अधिक गतिशील होते हैं। अर्थात जो अणु होते हैं वो हमारे सबसे ज़्यादा गतिशील होते हैं गैस में, फिर लिक्विड में और फिर सॉलिड में। ये इनका क्रम होता है। सबसे ज़्यादा गैस में गतिशील होते हैं, फिर लिक्विड में और फिर सॉलिड में। सो करेक्ट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी। चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। बहुत ही फेमस क्वेश्चन है दोस्तों, आई होप आपको इसका आंसर ज़रूर पता होगा। किस प्रक्रिया के कारण सूर्य में ऊर्जा होती है? किस प्रक्रिया के कारण सूर्य में ऊर्जा होती है? ऑप्शन ए नाभिकीय संलयन, ऑप्शन बी नाभिकीय विखंडन, ऑप्शन सी विखंडन प्रक्रिया, या फिर ऑप्शन डी रासायनिक प्रक्रिया। इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन ए नाभिकीय संलयन। नाभिकीय संलयन द्वारा सूर्य में ऊर्जा होती है। हमारा टेंथ क्वेश्चन है, जब किसी वस्तु का वेग आधा हो जाए तो, जब किसी वस्तु के वेग को हम आधा कर दे कर देते हैं तो इसकी गतिज ऊर्जा मूल ऊर्जा की आधी हो जाती है, गतिज ऊर्जा मूल ऊर्जा की दोगुनी हो जाती है, या फिर गतिज ऊर्जा मूल ऊर्जा की चौथाई हो जाती है, या फिर गतिज ऊर्जा मूल ऊर्जा के बराबर होती है। बात की जा रही है तो करेक्ट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी, गतिज ऊर्जा मूल ऊर्जा की चौथाई होती है। वेग आधा करने पर ये सेम वही एम वी स्क्वायर वाले फॉर्मूले में जब आप वेट में पुट करेंगे वेग की वैल्यू हाफ, तो यहाँ पर हमारे निकल के आएगा कि जो गतिज ऊर्जा है पहले की अपेक्षा एक चौथाई हो जाती है। तो करेक्ट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी। अक्षय या अनंत ऊर्जा का कारण क्या है? तारे के जो अक्षय मतलब अक्षय का अर्थ होता है जिसमें कमी नहीं होती है, या फिर अनंत ऊर्जा का कारण क्या है? ऑप्शन ए है radio activity, option B oxygen की अधिकता, या फिर ऑप्शन सी हाइड्रोजन का हीलियम में परिवर्तन, या फिर ऑप्शन डी हाइड्रोजन हीलियम का हाइड्रोजन में परिवर्तन। करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी हाइड्रोजन का हीलियम में परिवर्तन लगातार होता रहता है तारों में, इसलिए उनमें अनंत ऊर्जा या अक्षय ऊर्जा रहती है। करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन सी।
हमारा ट्वेल्थ क्वेश्चन ध्यान से देखिएगा दोस्तों, एक पिंड को धरती से किसी कोण पर फेंका जाता है, यह एक वक्र पथ पर चलता है और वापस धरती पर आकर गिर जाता है। पिंड के पथ के प्रारंभिक तथा अंतिम बिंदु एक ही क्षैतिज रेखा पर स्थित हैं, तो पिंड का जो गुरुत्व बल है वह कितना कार्य करेगा। ध्यान से देखिएगा दोस्तों, यहाँ पर बात की जा रही है कि यदि एक पिंड को सपोज एक बॉल को हम क्षैतिज से ऊर्ध्वाधर दिशा में एक ओर फेंकते हैं और वह दूसरी ओर ज़मीन में आकर गिर जाता है, तो इसमें पूछा जा रहा है कि पिंड द्वारा, पिंड पर जो है गुरुत्व बल द्वारा कितना कार्य किया गया। गुरुत्व बल की इसमें बात की जा रही है कि यदि पिंड एक स्थान से दूसरे स्थान पर लाकर फेंका जा रहा है तो गुरुत्व बल द्वारा, जी द्वारा उस पर कितना काम किया गया है, कितना वर्क लगाया गया है। इसके ऑप्शंस देख लेते हैं। ऑप्शन ए है हमारा G is equal to nine point eight, B option है half M V square, option C है ज़ीरो या फिर ऑप्शन डी है एम जी एच। दोस्तों इसका करेक्ट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी ज़ीरो। जी हाँ, ऑप्शन सी ज़ीरो इसलिए होगा क्योंकि जब भी हम गुरुत्व बल की बात करते हैं तो गुरुत्व बल जो है वो ऊर्ध्वाधर, जब भी किसी वस्तु को हम ऊपर उठाते हैं तो वहाँ पर गुरुत्व बल कार्य करता है ऊर्ध्वाधर रेखा में, किंतु क्षैतिज रेखा में गुरुत्व बल कार्य नहीं करता है। गुरुत्व बल का मान वहाँ पर क्षैतिज रेखा में शून्य होता है। इसलिए किसी भी वस्तु को जब हम पिंड से कितनी कितनी भी ऊपर गिराते हैं लेकिन वो क्षैतिज रेखा पर ही गिरती है, तो इसलिए गुरुत्व बल द्वारा वहाँ पर जो कार्य होता है वो ज़ीरो होता है। गुरुत्व बल के द्वारा वहाँ पर किया गया कार्य हम ज़ीरो मानते हैं कि वो क्षैतिज रेखा में गुरुत्व बल शून्य होता है। तो करेक्ट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, वस्तु का द्रव्यमान आधा तथा वेग दोगुना कर दिया जाए तो इसे गतिज ऊर्जा का मान पहले की अपेक्षा क्या जाता है। सेम क्वेश्चन है दोस्तों, इसको इसको भी हम इसी फॉर्मूले से ड्राइव करेंगे, M is half M V square से, क्योंकि गतिज ऊर्जा की बात की जा रही है कि अगर वस्तु का द्रव्यमान आधा कर दिया जाए, सपोज एम बाई टू कर दिया जाए और वेग को दोगुना कर दिया जाए, तो इसकी गतिज ऊर्जा में क्या परिवर्तन होगा। इसका आंसर होगा कि उसकी गतिज ऊर्जा पहले से दोगुनी हो जाएगी। तो करेक्ट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी, पहले से दोगुनी हो जाएगी। चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। किसी निकाय में अभिविन्यास के कारण कौन सी ऊर्जा संग्रहित रहती है? किसी निकाय में अभिविन्यास के कारण कौन सी ऊर्जा संग्रहित रहती है? ऑप्शन ए है स्थितिज ऊर्जा, ऑप्शन बी है गतिज ऊर्जा, ऑप्शन सी है नाभिकीय ऊर्जा या फिर ऑप्शन डी विद्युत ऊर्जा। इसका करेक्ट ऑप्शन होगा ऑप्शन ए स्थितिज ऊर्जा। स्थितिज ऊर्जा किसी भी वस्तु में अभिविन्यास के कारण ऊर्जा निहित होती है। देखिए निम्न में रासायनिक ऊर्जा का उदाहरण कौन सा है? रासायनिक ऊर्जा का उदाहरण कौन सा है? ऑप्शन ए रसोई गैस, ऑप्शन बी लकड़ी, ऑप्शन सी है कोयला या फिर ऑप्शन डी है दीपक। तो करेक्ट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी दीपक। दीपक में रासायनिक ऊर्जा का ही एक उदाहरण है, बाकी सारी चीज़ें नहीं हैं। Thank you for for watching this video classes. आपका बहुत बहुत धन्यवाद इस देखने के लिए। लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें।